Welcome to PRATAP CLASSES दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे महिला एवं बाल अपराध से संबंधित, जो कि राजस्थान पुलिस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होने वाला है, क्योंकि महिला एवं बाल अपराध से संबंधित आपके 10 क्वेश्चन आने वाले हैं और आपको 10 के 10 अब की बार सही करने हैं। तो इसके लिए हम जितने भी दिन रहे हैं, यानी 13, 14, 15 मई, 16 को एग्जाम होने वाला है, उससे पहले हम जो है आपको महिला एवं बाल अपराध से संबंधित जहां से क्वेश्चन पूछे जाएंगे हम आपको रिपीट करवाने वाले हैं। तो जितने भी महिला एवं बाल अपराध से संबंधित अधिनियम बने हुए हैं उनके बारे में हम आज बात करेंगे कि वो कब पारित किए गए थे, कब लागू किए गए थे और उनके अंदर कितनी धाराएं हैं। और अब की बार पेपरों में यहाँ से 2 या 3 क्वेश्चन छपेंगे। ये टॉप 30 क्वेश्चन है और यहाँ से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि पिछली बार के क्वेश्चन में आपको बताने वाला हूँ कि आज जो मैंने टॉपिक लिया है उससे रिलेटेड कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, यानी प्रत्येक पारी के अंदर 2 या 3 क्वेश्चन पूछे गए थे इन क्वेश्चनों के रिलेटेड। जैसे अधिनियम दिया गया था, निम्न में से कौन सा अधिनियम कब पारित किया गया या कौन सा अधिनियम है वो कब लागू किया गया और इस धारा, इस अधिनियम के अंदर धाराएं कितनी, इस प्रकार क्वेश्चन पिछली बार पूछे गए थे। तो मैं ये 30 क्वेश्चन आपको टॉप देने वाला हूं और यहां से मेरा दावा है कि यहां से क्वेश्चन एक भी बाहर नहीं जाएगा। तो जितने भी विद्यार्थी लाइव जुड़े हुए हैं एक बार वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें ताकि आपके लिए बहुत ही बेनिफिट वीडियो होने वाला है। इससे पहले हमने पिछली बार राजस्थान पुलिस में पूछे गए 2020 के एग्जाम में पूछे गए 6, 7, 8 नवंबर को जितने भी महिला एवं बाल अपराध से संबंधित क्वेश्चन थे उसकी वीडियो हमने अपलोड कर दिया है। एक वीडियो 30 क्वेश्चनों का अपलोड हो गया है और 30 क्वेश्चनों का आज कल आपको वीडियो मिल गया है, तो वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं वीडियो। उन क्वेश्चनों में से भी आपके क्वेश्चन बहुत रिपीट होने वाले हैं और इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। तो जितने भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं डेली वीडियो को देखिए और लाइक कर दीजिए वीडियो को ताकि आपके पास, और बेल आइकन दबाइए ताकि आपके पास क्या है नोटिफिकेशन पहुंच पाए। तो बात करते हैं आज के 30 टॉप क्वेश्चनों की जो कि हमारे एग्जाम के लिए साबित होने वाले हैं, हमारे लिए 2 या 3 क्वेश्चन। तो देखिए आज के क्वेश्चनों के बारे में बात करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे पिछली बार। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो यानी 1 या 2 क्वेश्चन प्रत्येक पारी के अंदर 2 या 3 क्वेश्चन इसी प्रकार के आने वाले हैं। यानी जितने भी अधिनियम बनाए गए हैं इनको महिलाओं व बाल अपराध से संबंधित, अ, रोकने के लिए तो उनसे संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? और जितने विद्यार्थी लाइव जुड़े हुए हैं कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए ताकि आपको पता चल सके कि आपकी कितनी की तैयारी है पहले से। तो घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? ये पारित किया गया था 2005 के अंदर ये बनाया गया था घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम करने, को बंद करने के लिए। तो ये संरक्षण के लिए ये अधिनियम बनाया गया था 2005 के अंदर। अब क्वेश्चन आगे क्या बनेगा, अगला इसी के अंदर अधिनियम के अंदर घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 पूरे भारत में कब लागू किया गया, ये डेट पूछी जाती है एग्जाम में, पिछली बार भी पूछा गया था। तो ये 26 अक्टूबर 2006 को क्या है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 26 अक्टूबर 2006 को लागू किया गया था। और ये आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन पूछा जाएगा इस प्रकार के। अब तीन नंबर क्वेश्चन क्या पूछेगी, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 में कुल कितनी धाराएं व अध्याय हैं। इसी प्रकार के पिछली बार भी क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इस एक्ट के तहत कितनी धाराएं हैं, इस एक्ट के तहत है सैंतीस तो धाराएं हैं इसके अंदर, कुल सैंतीस धाराएं हैं और पांच अध्याय हैं। किसके अंदर, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 के अंदर। ये पारित कब किया गया, 2005 के अंदर। लागू कब किया गया, 26 अक्टूबर 2006 के अंदर। क्या हो जाएगा, 26 अक्टूबर 2006 को लागू किया गया। और कुल धाराएं कितनी हैं, सैंतीस व अध्याय पांच। ये आपको याद रखना है। और बाकी धाराओं के अंदर दिया गया, जैसे धारा दो के अंदर क्या दिया गया है, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम के लिए जो है परिभाषा दी गई है धारा दो में। और धारा दो बी में क्या दिया गया है, बालक की परिभाषा दी गई है। तो इस प्रकार की जितनी भी धाराएं हैं बनाई गई है वो मैं आपको डेली वीडियो के साथ अब देने वाला हूं, तो जुड़ जाइए जितने विद्यार्थी हैं। चार नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, दहेज प्रतिषेध अधिनियम कब पारित किया गया। अब आपको याद कैसे करना है अधिनियम, पूरा याद करना है। दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ, क्या है, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ। इस प्रकार आप साथ में सन याद करोगे तो अपने आप जो है अधिनियम याद हो जाएंगे और यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन आएंगे, वो आपको क्या है आसानी होगी करने में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, दहेज प्रतिषेध अधिनियम पारित किया गया था उन्नीस सौ इकसठ के अंदर। अब बात कर लेते हैं कि इसे प्रारंभ कब किया गया था या भारत में कब लागू किया गया था, डेट जो है पूछी जाती है एग्जाम में। दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ कब लागू या प्रारंभ किया गया, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था पिछली बार भी। तो ये कब लागू किया गया था दहेज प्रतिषेध अधिनियम, तो ये एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को क्या है लागू किया गया था। ये आपको डेट याद रखनी है। पहली बात तो पारित कब किया गया था उन्नीस सौ इकसठ के अंदर, दूसरी बात लागू कब किया गया एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को। तो डेट आपको याद रखनी है और पूछा गया जाएगा। आगे बात करेंगे छह नंबर क्वेश्चन की, दहेज प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत कुल धाराएं कितनी हैं। कुल धाराएं कितनी है इसके अंदर, दहेज प्रति दस धाराएं इसके अंदर, कुल कितनी दस धाराएं हैं। उन्नीस सौ इकसठ में पारित किया गया, एक जुलाई उन्नीस सौ इकसठ को इसे लागू कर दिया गया और इसके अंदर कुल धाराएं कितनी बनाई गई, धाराएं बनाई गई दस। तो ये डाटा आपको याद होना चाहिए और यहां से क्वेश्चन दो से तीन बार उठे। आगे बात करेंगे स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम कब पारित किया गया, और ये अधिनियम याद हो गए तो लगभग आपका जो है महिला एवं बाल अपराध याद हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम जो है उन्नीस सौ छियासी के अंदर पारित किया गया था। ये डेट आपको याद रखनी है, स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ इस प्रकार। आगे बात करेंगे आठ नंबर क्वेश्चन की, स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी कब लागू व प्रारंभ किया गया? लागू कब के, पारित कब किया गया? उन्नीस सौ छियासी में। किसके लिए? स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध के लिए उन्नीस सौ छियासी में इसे पारित कर दिया गया, लेकिन इसे लागू कब किया गया? तो लागू इसे किया गया था, इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी हो गया, इसका आंसर हो जाएगा लागू कब किया गया था इसे? दो अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को। इसका आंसर क्या हो जाएगा? दो अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया था। आगे बात करेंगे स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत कुल धाराएं कितनी हैं? तो इसके अंदर कुल धाराएं कितनी हैं? दस धाराएं हैं। कितनी? दस धाराएं हैं। अब इसे पारित कब किया गया? उन्नीस सौ छियासी में इसे पारित कर दिया गया और लागू कब किया गया? दो अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को। दो अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तासी को इसे लागू कर दिया गया। अब ये डेट और ये डेट अलग अलग है, तो यहाँ से क्वेश्चन उठने वाले हैं। और इसके अंदर धाराएं कितनी है? कुल धाराओं की बात करें तो दस धाराएं इसके अंदर दी गई है। दस नंबर क्वेश्चन की बात करें, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम कब पारित किया गया? अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया था उन्नीस सौ छप्पन के अंदर। ये क्वेश्चन पिछली बार पूछा गया था और इसी प्रकार क्वेश्चन पूछा गया और ये ही ऑप्शन थे। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम कब पारित किया गया? तो उन्नीस सौ छप्पन के अंदर। इसकी डेट आपको याद रखनी है। आगे बात करेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन की, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन कब प्रारंभ व लागू किया गया? तो अब इसकी डेट भी आपको याद रखनी है, तो तीस दिसंबर, तीस दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसे प्रारंभ किया गया। ये आपको याद रखना है। इसका आंसर हो जाएगा डी। आगे बात करेंगे बारह नंबर क्वेश्चन की, अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत कुल धाराएं कितनी है? तो कुल धाराएं इसके अंदर कितनी है? पच्चीस। ये आपको याद रखना है। स्पेशल मैं वीडियो लेकर आया हूँ इससे संबंधित, अधिनियम से संबंधित, क्योंकि मैंने पिछली बार एग्जाम देखा तो उससे रिलेटेड इसी प्रकार के क्वेश्चन दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आपको इन दो से तीन क्वेश्चनों को पक्का करना है और अगर ये हमारे क्वेश्चन गलत होते हैं तो इसका मतलब सभी क्वेश्चन गलत होने वाले हैं, क्योंकि ये हमें याद होंगे तभी हम जो है आगे बढ़ पाएंगे। तो इसका आंसर पच्चीस हो जाएगा। अब इसे पारित कब किया गया? उन्नीस सौ छप्पन में, और तीस दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया और इसके अंदर कुल धाराएं कितनी है? पच्चीस। आगे बात करेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन की, कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिशत प्रतिषेध और रोकथाम अधिनियम कब पारित किया गया? अब ये देखिए, कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न, यहां से क्वेश्चन दो तीन क्वेश्चन पूछे गए थे पिछली बार इसी अधिनियम से रिलेटेड। तो ये कब पारित किया गया था? कार्यस्थल पर महिलाओं का संरक्षण अधिनियम ये दो हज़ार तेरह के अंदर पारित किया गया था। आपको याद रखना है दो हज़ार तेरह का अधिनियम है ये, कार्यस्थल पर महिलाओं का उत्पीड़न लैंगिक।
कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न निवारण प्रतिषेध और रोकथाम अधिनियम 2013 पूरे भारत में कब लागू किया गया था? तो पूरे भारत में ये कब लागू किया गया? 9 दिसंबर 2013 को। इसका आंसर डी हो जाएगा, 9 दिसंबर 2013 को कार्यस्थल पर लैंगिक महिलाओं का, महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न पूरे भारत में लागू किया गया। पंद्रह नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, कार्यस्थल पर महिलाओं को लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम 2013 के तहत कितनी धाराएं हैं? तो इसके अंदर धाराएं कुल कितनी हैं? तो 25 धाराएं हैं। इसके अंदर कुल कितनी धाराएं हैं? 25। इसके अंदर 30 धाराएं हैं, 25 नहीं है, इसके अंदर है कुल 30 धाराएं हैं। अब ये देखिए, इसे लागू कब किया गया था? इसे लागू कब किया गया था? 2013 के अंदर। कार्यस्थल पर महिलाओं का लैंगिक उत्पीड़न 2013 का ये एक्ट है और इसे लागू कब किया गया? 9 दिसंबर 2013 को इसे लागू कर दिया गया पूरे भारत में और इसके अंदर कुल धाराएं कितनी है? 30 है। आगे बात करेंगे 16 नंबर क्वेश्चन की, पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक की अधिनियम कब पारित किया गया? ये भी पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, क्योंकि पिछली बार इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा चौरानवे। इसे क्या कहते हैं? P C P N D T act. पिछली बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये आपको याद रखना है। हो सकता है सीधा भी पूछ ले, P C P N D T act कब लागू किया गया? तो उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर। इसका आंसर हो जाएगा बी। सत्रह नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक लिंग चयन प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे को भारत में कब प्रारंभ किया गया? तो ये आपको याद रखना है कि भारत में इसे कब प्रारंभ किया गया था। इसे भारत में एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को, उन्नीस सौ छियानवे को इसे लागू किया गया, लेकिन इसे पारित कब किया गया? उन्नीस सौ चौरानवे को। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को इसे लागू कर दिया गया। आगे बात करेंगे क्वेश्चन की, पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक की लिंग चयन प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के तहत कुल धाराएं कितनी है इसके अंदर? तो कुल धाराओं की बात करें तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा यानी चौंतीस धाराएं हैं। इसके अंदर कुल चौंतीस धाराएं हैं। इसे पारित उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया और इसे लागू कब किया गया? एक जनवरी, याद रखना एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। और धाराएं कितनी है इसके अंदर? कुल चौंतीस धाराएं हैं। तो ये याद रखना है पूरे के पूरे तथ्य, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास डेली इस प्रकार के वीडियो उपलब्ध हो सके। आगे क्वेश्चन उन्नीस नंबर, सती प्रथा रोकथाम अधिनियम कब पारित किया गया? सती प्रथा रोकथाम अधिनियम तो ये उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर लागू किया गया था। तो ये आपको याद रखना है, सती प्रथा रोकथाम अधिनियम, ये डेट पूछी जाएगी और पक्का क्वेश्चन पूछा जाएगा। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया था 2006 को। इसका आंसर हो जाएगा सी, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम। अब बालकों से संबंधित जितने भी अधिनियम बने हुए हैं, मैं आगे क्वेश्चन इसी के आएंगे, दस क्वेश्चन है।
आगे बात करेंगे क्वेश्चन की, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 कब वह प्रारंभ किया गया? अब आपको याद रखना है, तो ये कब जो है लागू किया गया था? 1 नवंबर 2007 को। इसे पारित 2006 में किया गया था, लेकिन 1 नवंबर 2007 को इसे क्या है लागू कर दिया गया था, ये आपको याद रखना है। 22 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 के तहत कुल कितनी धाराएं हैं? तो इसके अंदर कुल धाराएं हैं 21, इसका आंसर ए हो जाएगा। अब देखिए 2006 में इसे पारित किया गया और 1 नवंबर 2006-7 को इसे पूरे भारत में लागू कर दिया गया बाल विवाह को रोकने के लिए। और इसके अंदर कुल धाराएं दी गई थी, जिसमें सजा का प्रावधान, दंड का प्रावधान और सजा का प्रावधान या जितने भी नियम हैं वो 21 धाराओं के अंदर दिए गए हैं। आगे बात करेंगे 23 नंबर, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया था 2012 के अंदर। इसका आंसर हो जाएगा बी। और ये पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था, इसी प्रकार पूछा गया और इसी प्रकार अब की बार भी पूछा जाएगा, क्योंकि इतने से इतने ही अधिनियम है और यहाँ से क्वेश्चन एक भी बाहर नहीं जाएगा और यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होंगे। इसका आंसर बी हो जाएगा। लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम कब प्रारंभ हुआ यानी लागू किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा 14 नवंबर 2012 को। 14 नवंबर 2012 को लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम लागू किया गया। 14 नवंबर को ही क्या है बाल दिवस मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे 25 नंबर क्वेश्चन की, लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के तहत कुल धाराएं कितनी हैं? तो इसके अंदर कुल धाराएं कितनी आ जाएगी? 46 धाराएं हैं, सबसे ज्यादा धाराएं हैं लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम 2012 के तहत। अब ये 2012 के अंदर पारित किया गया और 14 नवंबर 2012 की बात करें तो 2012 में इसे लागू कर दिया गया और धाराएं कितनी इसके अंदर 46। तो ये फैक्ट याद होने चाहिए आपको। बाल एवं किशोर श्रम जिसे प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम कब पारित किया गया? यानी इसे रोकने के लिए, बाल और किशोर श्रम को रोकने के लिए इसे अधिनियम बनाया गया था, वो कब बनाया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा 1986 के अंदर ये अधिनियम बनाया गया था। बाल एवं किशोर श्रम अधिनियम 1986, ये आपको याद रखना है। 27 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, बाल एवं किशोर श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम 1986 को कब प्रारंभ या लागू किया गया? तो इसे 23 दिसंबर 1986 को लागू किया गया था। और ये ऑप्शन में 24 अक्टूबर भी दिया गया है 1986, 23 अगस्त, 15 फरवरी। तो आपको फिक्स डेट याद करनी पड़ेगी, 23 दिसंबर 1986। इसका आंसर हो जाएगा डी, बी इसका आंसर हो जाएगा।
आगे बात करें, आगे आ गया किशोर न्याय बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? किशोर न्याय यानी बालकों की देखरेख और संरक्षण के लिए एक अधिनियम पारित किया गया था, तो वो कब पारित किया गया? 2015 के अंदर इसे पारित किया गया था, तो ये आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे किशोर न्याय बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2015 कब लागू किया गया? पारित इसे 2015 में किया गया, लेकिन ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये छपेगा अब की बार 15 जनवरी 2016 को। अल-, अलग डेट दी गई है, ये पक्का छपेगा अब की बार, पढ़ लेना। 15 जनवरी 2016 को इसे लागू किया गया था। आगे लास्ट क्वेश्चन तीस का सुमेलित कीजिए। Medical termination of pregnancy act उन्नीस सौ सत्तासी में था, लिंग परीक्षक तकनीकी एक्ट उन्नीस सौ चौरानवे। अब इसी प्रकार के क्वेश्चन भी अब की बार पूछे जा सकते हैं, क्योंकि पिछली बार तो क्या है सिलेबस जोड़ा था नया, इसी प्रकार क्वेश्चन जो है सरल आ गए, लेकिन मुझे लगता है अब की बार हो सकता है कि सम्मिलित करने के एक या दो क्वेश्चन पुट हो सकते हैं। तो आपको इस प्रकार जो मैंने अधिनियम बताया था इनको याद कर लेना है, क्योंकि आपको दे दिए जाएंगे निम्न में से घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 आपको इसी प्रकार मिल जाएगा, इसको सामने दे दिए जाएंगे 2005, 2006। तो आपको क्या है मिलान चिन्ह करना है, अगर आपके चारों ऑप्शन याद होंगे तभी आप मिलान कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे। बाल विवाह रोकथाम एक्ट 2006 और लिंग परीक्षण तकनीकी उन्नीस सौ चौरानवे, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन शोषण एक्ट 2013 अभी मैंने बताया था आपको। तो इसके अंदर सभी उक्त कथन क्या है सत्य है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा। तो आपको अगर याद है तभी आप इन क्वेश्चनों को हल कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। अब मैं एक महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये आपकी तैयारी के लिए है कि आपकी तैयारी इतने दिनों से चल रही थी, पता चल जाए कि आपकी तैयारी है या नहीं है, और इन क्वेश्चनों को जवाब देना है। और ये महिला एवं बाल अपराध से संबंधित क्वेश्चन है और ये पक्के पूछे जाएंगे एग्जाम के अंदर। पहले क्वेश्चन का जवाब देना है आपको, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष। फिर बताना है आपको अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है। इसके बाद बाल दिवस कब मनाया जाता है, इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है। फिर बताना है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की अध्यक्ष कौन है वर्तमान में। उसके बाद बताना है राजस्थान बाल अधिकार संरक्षण आयोग की अध्यक्ष कौन है। ये देख लेना, यहाँ पे एक तो राष्ट्रीय है और यहाँ पे राजस्थान है। राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग अलग है, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग अलग है। और ये क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लेना, वहां पर क्वेश्चन आ भी सकता है। आगे बात करें राजस्थान बाल अधिकार संरक्षण आयोग का गठन कब किया गया था और इसका अध्यक्ष कौन था, दोनों के जवाब देने हैं। राजस्थान में मुख्यमंत्री महिला हेल्पलाइन नंबर के टोल फ्री नंबर क्या है, ये इसका जवाब कमेंट बॉक्स में देना है।
भारतीय साक्ष्य अधिनियम कब पारित किया गया था? यह क्वेश्चन पिछली बार पूछा गया था। राजस्थान डायल, यहाँ पे डायल नहीं है, डायन, डायन है यहाँ पे। राजस्थान डायन प्रताड़ना अधिनियम 2015 कब लागू किया गया था? बना तो 2015 था, लेकिन इसे लागू कब किया गया था, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे क्वेश्चन है, सती प्रथा रोकथाम निवारण अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी कब लागू किया गया था? इनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, तो पता चल जाए कि आपकी तैयारी कितनी चल रही है। लेकिन जितने भी दिन रहे हैं उसके लिए हम आपको डेली वीडियो देते जाएंगे और एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। अब मैं आपको स्पेशल धाराओं से रिलेटेड डेली मैं वीडियो लेकर आऊँगा और तथ्य भी आपको बताऊंगा ताकि आप कंफ्यूज नहीं होंगे और आपको क्या है याद हो जाएगा। तो जितने विद्यार्थी लाइव जुड़े हैं एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए ताकि जितने विद्यार्थी अन्य भी जुड़े हैं उन्हें भी फायदा मिले। और जो विद्यार्थी नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन पहुंच जाए हमारा वीडियो। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों।